हेलो, नमस्ते। आज मैं एक नई रेसिपी लेके फिर आ गई हूँ। ये है आपकी ब्रेकफास्ट ब्रेड पकोड़ा। ये इस तरह से प्याज को लेनी है और बैक साइड में थोड़ी ज़्यादा से इसे काट देनी है और इसको हम चॉप करके दिखाएँगे आपको किस तरह से प्याज काटनी है। इसे दो भाग कर लीजिए और इस तरह से काट लीजिए। ज़्यादा पतला भी मत कीजिए, ज़्यादा मोटा भी मत कीजिए। ज़्यादा पतला करने से आपका जल जाएँगे जब फ्राई करने का टाइम में, और ज़्यादा मोटा करने से अच्छा नहीं लगेंगे खाने में, क्रंची नहीं बनेंगे। और देखिए इस तरह से खुल जाते हैं प्याज। अभी हम सब बॉल में डाल के इस तरह से मैश करेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए, मैंने डाल दिया है ऑलरेडी, आपको दिखाना भूल गई मैं। और नमक डालने के बाद इस तरह से मैश करने हैं। जितने मैश करेंगे उतनी प्याज पानी छोड़ देंगे। अभी आपको थोड़ी सी भी पानी यूज़ नहीं करनी है। ये देखिए सॉफ्ट बन गया, पानी भी निकल गया। अभी मैं थोड़ी सी यहाँ पर गरम मसाला डाल रही हूँ और अजवाइन हाथ में लेके थोड़ी सी क्रश करके यहाँ पर डाल दूँगी। मैंने जिंजर कुटी हुई है वो डाल रही हूँ एक चम्मच, अच्छे फ्लेवर देंगे। हरी मिर्च मैंने दो तीन कली काट के डाली हुई है, आप स्पाइसी कम ज़्यादा आप रख सकते हैं। और हरे हरे फ्रेश धनिया पत्ता भी डाल दिया है, खाने टाइम में फ्लेवर अच्छे आएँगे। अभी हम यहाँ पर डालेंगे बेसन। मैंने तीन चम्मच बेसन डाली हुई है। बाद में गीला हो गया या कुछ प्रॉब्लम हो गया तो उस टाइम डाल देंगे। और स्पेशल ये जब ये क्रंची बनेंगे तो इसी से क्रंची बनेंगे। ये चावल की आटा है, इसको हम अच्छे से इस तरह से मिक्स करेंगे। क्रंची बनने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं चावल के आटा। हो सके तो आप स्किप मत करना। और इसकी जगह में आपको चावल के आटा नहीं है तो फिर कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। और इस तरह से इसको मिक्स कर दिया। अभी मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, कलर थोड़ा अच्छे बनेंगे। फिर इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स करनी है। हमें अभी भी पानी यूज़ नहीं किया है। देखते हैं अभी इसे मिक्स करने के बाद। ये देखिए थोड़ा सा ड्राई है, इसलिए मैं थोड़ा पानी ऐसे करके छिटक रही हूँ। आपका गीला हो गया तो आप बेसन ऐड कर लीजिए, और थोड़े से टाइट है तो फिर आप थोड़े से पानी ऐसे छिड़काव करके ऐसे बना सकते हैं। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए अभी ठीक है, मैं हाथ पे दिखा रही हूँ आपको।
परफेक्ट बनी हुई है। ब्रेड पे हमें इसको लगानी है, इसलिए ज़्यादा गीला, ज़्यादा मोटा नहीं लेनी है। ये देखिए गोल अच्छे से चिपक रही है। चलिए फिर हम अभी इसको रेस्ट करने रख देंगे। तब तक हम ब्रेड को कट करेंगे। मैंने ये सैंडविच का ब्रेड लिया हुआ है। आप ब्रेड, ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। इसको ऐसे दो भाग में कट करेंगे और हम यहाँ पर इस तरह से इसको चिपका देंगे अच्छे से। ज़्यादा मोटा भी मत कीजिए और ज़्यादा पतला भी मत कीजिए, इस तरह से चिपकना चाहिए बस। तो ये आपको टू इन वन की फ्लेवर देंगे, आपको प्याज की पकौड़ा का फ्लेवर भी देंगे, ब्रेड पकौड़ा का फ्लेवर भी देंगे। ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनते हैं, एक बार आप ज़रूर बना के खाइए घर पे, और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। आज संडे था तो बच्चों ने बोला कि मम्मी कुछ अलग तरीक़ा से बनाइए, कुछ खिलाइए हमें भी। तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं, आज हम इस तरह से ब्रेड बना के खिलाएंगे आपको बोल के मैं ये बना रही हूँ, इसलिए आपको भी शेयर कर रही हूँ। एक बार इस तरह से बना के ज़रूर खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। ये बस रेडी हो गया। इस तरह से अच्छे से भर देनी है सब जगह से, और तेल को गरम हीट करके रखिए साइड पे। तब तक हम इस तरह से इसको कवर कर देंगे। और एक पीस में डाल के आपको दिखा रही हूँ तेल पे। परफेक्ट। तेल पूरा हीट करके रखी हुई थी मैंने। अभी आपको लो फ्लेम नहीं करनी है, दो मिनट तक तो आपको ऐसे हाई फ्लेम करके पकानी है। उसके बाद दो मिनट के बाद आपको मीडियम फ्लेम करनी है, नहीं तो ज़्यादा तेल को सोक करेंगे ये प्याज और ब्रेड। ज़्यादा ऑयलीपन भी नहीं खानी चाहिए सुबह सुबह। अभी रेडी हो गई है। मैं दिखा रही हूँ आपको कितने क्रंची बने और कितने टेस्टी बनी हुई है। ये देखिए इतना फुली फुली सी हो गई है। ये देखिए इतना सॉफ्ट भी बन गई और साइड में देखिए इतना क्रंची बन गई है। आप एक बार ज़रूर खाइए, ये रेसिपी बहुत अच्छे लगेंगे। मैं टमाटो केचप के साथ और चाय के साथ खा रही हूँ और बच्चों को भी खिला रही हूँ। और ऐसे नए वीडियो के साथ मैं आते रहूँगी।